हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो बेटा आपकी रिवीजन सीरीज में आज बात करते हैं और दो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की। यस, सेवन डेज का जो आपका कंप्लीट रिवीजन प्लेज आपने लिया था हमारे साथ टू स्कोर 95 प्लस मार्क्स, तो उसी सीरीज में आज बात करेंगे chemistry के दो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की, जिसमें से पहला चैप्टर है आपका कौन सा? Yes, this one, chemical reaction and equations. तो बेटा हमें अभी तक ये आपके रेस्पॉन्सेज से ये आइडिया तो आ गया है कि आप भी उतना ही सीरियस हैं अपनी स्टडीज़ को लेकर जितना कि हम हैं, तो हम भी पूरा एफर्ट डाल रहे हैं। तो ये दोनों चैप्टर्स बेटा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देर के स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं बताता हूँ। आप देखेंगे इन दोनों चैप्टर्स में से जो क्वेश्चंस पिछले सालों में रिपीटेडली आए हैं वो मोस्टली एनसीईआरटी की एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन हैं बच्चों। तो इससे रिलेटेड मैंने वीडियो ऑलरेडी आपके चैनल BioNEETi पर डाल दिए हैं, PYQs भी, केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस भी और एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चंस भी। तो वहां से भी आप आइडिया ले सकते हैं, वहां से भी एक बार रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस की सीरीज। और पहला क्वेश्चन आपके लिए है बेटा कि solid calcium oxide taken in a container and water was added slowly gradually. <clears throat> तो आपको ऑब्जर्वेशन लिखनी है और केमिकल फॉर्मूला बताना है जो प्रोडक्ट बना। तो देखिए एक्टिविटी 1.2 है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एग्जांपल है। तो इसमें हमने क्या करना है, कैल्शियम ऑक्साइड CaO, इसमें वाटर ऐड करना है। तो जो प्रोडक्ट बनेगा वो होगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और साथ में heat energy is release during this process. Clear? यहां तक कोई कंफ्यूजन है किसी को? तो हीट एनर्जी का लिबरेशन हो रहा है ड्यूरिंग दिस प्रोसेस। तो एक तो ये हो गया कॉम्बिनेशन रिएक्शन, और दूसरा क्योंकि हीट एनर्जी रिलीज हो रही है तो it is a type of exothermic reaction also. तो दो कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए ना एक ही क्वेश्चन से, क्योंकि जब ऐड करेंगे हम वाटर तो ग्रेजुअली जो कंटेनर है हमारा उसका टेम्परेचर राइज करेगा। टेम्परेचर राइज करने का मतलब ये है कि वहां पे हीट एनर्जी रिलीज हो रही है। तो ये जो प्रोडक्ट बना CaOH2, इसको हम क्या कहते हैं? स्लेक्ड लाइम, है ना। स्लेक्ड लाइम की फॉर्मेशन किससे हुई? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, जिसका नाम होता है क्विक लाइम। तो क्विक लाइम से स्लेक लाइम बनाना है आपको। ओवरऑल रिएक्शन आप यहां पर भी देख पा रहे होगे, एनसीईआरटी में क्लियर कट दिया हुआ है। और इसका आंसर आपको कैसे लिखना है, देखिए पहला पार्ट क्या था, ऑब्जर्वेशन मेड। तो ऑब्जर्वेशन क्या हुई कि जब सॉलिड कैल्शियम ऑक्साइड को रिएक्शन करवाया वाटर के साथ तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्मेशन हुई and heat is evolved. Temperature container का ग्रेजुअली राइज करता है जब वाटर गैसियस स्टेट में चला जाता है, मतलब लिक्विड स्टेट से वो <clears throat> चेंज हो रहा है गैसियस स्टेट में, और large amount of heat energy is evolved. तो ये होगी एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी है और दो रिएक्टेंट्स मिलकर एक प्रोडक्ट की फॉर्मेशन कर रहे हैं, तो ये किसका एग्जाम्पल भी हो गया, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का भी एग्जाम्पल हो गया। दूसरा पार्ट जो इस क्वेश्चन का था बच्चों कि आपको बताना था <clears throat> केमिकल फॉर्मूला उस कंपाउंड का जो बना, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और वाटर के कॉम्बिनेशन से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्मेशन हुई, जिसको हम क्या कहते हैं, स्लेक लाइम। ये क्या था, क्विक लाइम। क्विक लाइम से हमने क्या बनाया है, स्लेक लाइम। तो दोनों पार्ट क्लियर हो गए, कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज बताइए कमेंट सेक्शन में।
चलें आगे, चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। What change in colour is observed when white silver chloride is left expose to sunlight, और कौन से टाइप के केमिकल रिएक्शन है इस चेंज में। <clears throat> देखिए <clears throat> 14, 19, 23 लगातार रिपीट हो रहा है question. Again activity based question है 1.8 कि जब हम सिल्वर क्लोराइड को AgCl को सनलाइट में रख देते हैं तो क्या बनता है, ये रिएक्शन है, ठीक है। ये एनसीईआरटी का आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि when silver chloride white colour का जो था वो ग्रे हो जाता है सनलाइट में, ठीक है। तो यही तो पूछा था कि कलर रिएक्शन, कलर चेंज क्या था इस प्रोसेस में, and it is example of decomposition reaction. तीन तरह की डिकम्पोजिशन रिएक्शंस होती हैं बच्चों, आप में से किस किस को याद है प्लीज फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बताइए कौन कौन सी डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। और इस डिकम्पोजिशन रिएक्शन को बच्चों कहते हैं फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन। और ये फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, किसमें, it is use in black and white photography. Silver chloride की जगह हम सिल्वर ब्रोमाइड भी ले सकते हैं, ठीक है, उसमें भी सेम रिएक्शन होगी, वहां पे भी ब्रोमीन गैस रिलीज होगी, यहाँ पे क्लोरीन गैस रिलीज हो रही है, ठीक है। तो सिल्वर क्लोराइड है चाहे वो सिल्वर ब्रोमाइड है, जब उनको सनलाइट में रखा जाएगा तो कलर रिएक्शन शो होगी, कलर चेंज होगा, and it is example of photolytic decomposition. आपको बताना है बाकी दो टाइप की डिकम्पोजिशन रिएक्शंस कौन कौन सी होती हैं, ठीक है। फटाफट कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। और आज मैं इन क्वेश्चंस के आंसर नहीं बताने वाला, जितने भी क्वेश्चन पूछूंगा आपको आंसर करने पड़ेंगे। क्लियर? चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए, <clears throat> write the chemical equation of the reaction in which the following changes occurs, and example भी लिखना है दोनों का आपको। तो चेंज, कलर चेंज की बात हो या टेम्परेचर चेंज की बात हो, बहुत सारे एग्जाम्पल एनसीईआरटी में हैं, आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो एग्जाम्पल लिया है वो है लेड नाइट्रेट का पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन। तो क्या बनेगा, पोटेशियम आयोडाइड और <clears throat> लेड नाइट्रेट से बन जाएगा लेड आयोडाइड, एंड ये क्या हो गया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का example. This is a clear cut example, क्योंकि लेड जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव है तो उसने डिस्प्लेस कर दिया एक तरह से, ठीक है। और कलर चेंज क्या आया, जो कलरलेस था उससे येलो कलर की फॉर्मेशन हो गई। तो it is classical example of change, जहां पे कलर चेंज हो रहा है। सेकंड पार्ट जो इस क्वेश्चन का है चेंज इन टेम्परेचर। यहां पर देखिए जिंक सल जिंक को H two S O four के साथ रिएक्शन करवाया, ये भी डिस्प्लेस कर देगा क्योंकि हाइड्रोजन से ज़्यादा रिएक्टिव है जिंक, मोर रिएक्टिव डिस्प्लेस कर देता है लेस रिएक्टिव को, तो बना क्या, जिंक सल्फेट और hydrogen gas is released. Again यहाँ पे हीट इवोल्व हो रही है, तो फिर से किसका एग्जाम्पल हो गया, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का। तो एक्सोथर्मिक भी है, डिस्प्लेसमेंट भी है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन भी हमने देख ली, आगे हम और बाकी रिएक्शंस भी देख लेंगे। इसके अलावा आपको एक रिएक्शन बतानी है जिसमें कलर चेंज हो और जिसमें टेम्परेचर चेंज हो, ये आपका सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा इस बार के लिए, फिर से इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर। <clears throat> तो सीधी सी बात है, जो वाटर मॉलिक्यूल है उसका डिसोसिएशन आपको शो करना है, लेकिन नॉर्मल कंडीशन में water is a bad conductor of electricity. जो डिस्टिल वाटर है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता, आपको रीजन बताना है। ये तो आपका पार्ट हो गया। अब देखिए क्या पूछ रहा है ये कि name the gases liberated at anode and cathode. तो इस सेटअप में आप देख रहे होंगे एक्टिविटी 1.7 है आपके एनसीईआरटी बुक की। तो दो इलेक्ट्रोड्स लेके हमने उसको 6 वोल्ट बैटरी से कनेक्ट किया हुआ है और <clears throat> इस प्रोसेस में आपको बताना है कि जो दो गैसेस रिलीज होंगी वो कौन-कौन सी होंगी, और सेकंड कि इस प्रोसेस में जो एक इलेक्ट्रोड पे जो गैस प्रोड्यूस होगी उसका वॉल्यूम डबल होगा दूसरे इलेक्ट्रोड पे गैस जो प्रोड्यूस हुई। तो पहले आपके लिए चीज़ें सिंपल कर देता हूँ। एच टू ओ, देखो एच टू और ओ हाइड्रोजन गैस है और दूसरी ऑक्सीजन, ये तो दो गैसेज हो गई जो रिलीज होंगी। Clear to everyone? अब देखिए बच्चों दूसरी चीज़ क्या आती है इसमें, यहां पर दूसरी चीज़ जो आएगी दैट इज कि एनोड पे कैसा चार्ज होता है, कैथोड पे कैसा चार्ज होगा, क्योंकि हाइड्रोजन एच टू मतलब पॉजिटिव है, ओ टू नेगेटिव है। तो अब आप बताइए कौन से पे कैसा चार्ज है। चलिए अब हम बताते हैं। अगेन डिकम्पोजिशन रिएक्शन है बच्चों, ठीक है, और जो मैं पूछ रहा था उसका एक एग्जाम्पल यहाँ पे आ गया, that is thermal decomposition. Cathode बच्चों है नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड, तो नेगेटिवली चार्ज पे क्या आएगा, पॉजिटिवली चार्ज। पॉजिटिवली चार्ज कौन सी गैस थी, हाइड्रोजन गैस। बात समझ आ गई? तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस कलेक्ट हो जाएगी। एनोड बेटा है पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, तो पॉजिटिव पे क्या आएगा, नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन एनोड पे कलेक्ट हो जाएगी। अब कैथोड एच टू है, तो वॉल्यूम जो है, जो अमाउंट है कैथोड पे हाइड्रोजन गैस कलेक्शन का, वो ज़्यादा होगा as compare to oxygen on anode, क्योंकि दो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल और एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल रिलीज होता है during breakdown of water molecule. समझ आ गई बात? Clear to everyone? ये देखिए इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर हो रहा है यहाँ पर। अब इस आंसर को लिखना कैसे है आपको, अब ये बताते हैं आपको। देखिए two molecules, sorry two moles of water undergoes electrolysis and produce two moles of hydrogen and one mole of oxygen gas. हो गया काम आसान। अब चलिए आगे चलते हैं। क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल में दो हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में, इसलिए जब इलेक्ट्रोलाइसिस होगा तो जो एक गैस कलेक्ट हुई उसका अमाउंट डबल होगा, जो कि हाइड्रोजन गैस है as compare to other gas जो कि एनोड पे प्रोड्यूस हो रही है ऑक्सीजन से। अब इसका सेकंड पार्ट जो था, इफ डाइल्यूट, सॉरी यहाँ पे एच टू है, ये H two S O four, अगर H two S O four नहीं ऐड करेंगे तो क्या होगा? मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था बेटा आप लोगों को कि water is a bad conductor of electricity. तो जब डायरेक्ट करंट पास करेंगे तो वाटर में से कंडक्ट नहीं होगा। तो इलेक्ट्रोलाइसिस को इफेक्टिव करने के लिए हम कुछ ड्रॉप सल्फ्यूरिक एसिड की डाल देते हैं, H two S O four की डाल देते हैं during electrolysis of water. Clear to everyone?
Now let's move to next question and that is, yes here it is, shining metal है एम। चलिए एक जैसे जैसे क्वेश्चन आएगा वैसे वैसे हम चलेंगे। शाइनी मेटल है and on burning it produces dazzling white flame and changes to powder N. N क्या है? व्हाइट पाउडर है। तो एम और एन दो चीजें हैं। अच्छा, आइडेंटिफाई करना है एम और एन को कि एम क्या है और एन क्या है, दोनों को आइडेंटिफाई करना है। And represent the above reaction in the form of balance chemical equation, और डज एम अंडरगोज ऑक्सीडेशन और reduction in the following reaction, justify भी करना है। तो देखिए बेटा, आ-, आपने सुना होगा, अपने सीनियर से सुना होगा, आपने देखा होगा आपके सराउंडिंग में कि लोग कहते हैं कि सीबीएसई में हायर मार्क्स आते हैं, बच्चों की परसेंटेज बहुत अच्छी बनती है, क्या रीज़न है उसका? तो बेटा जो सीबीएसई का पैटर्न है बड़ा सेट पैटर्न है, जो मार्किंग स्कीम होती है ना वो बड़े क्लियर कट दी हुई होती है। अगर आप क्वेश्चन के हिसाब से स्टेप वाइज मैनर में रिप्लाई कर देंगे, सारे क्वेश्चन के आंसर कर देंगे, तो you will get full marks, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो यहाँ पे जैसे तीन पार्ट में क्वेश्चन पूछा गया है तो एक एक करके अगर हम आंसर करेंगे तो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। अगेन ये आपका एनसीईआरटी का एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। फर्स्ट एक्टिविटी जो मैग्नीशियम रिबन वाली है वो एक्टिविटी है बेटा, ये वाली, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ध्यान ये रखना है कि आपको टोंग की हेल्प से ही उसको होल्ड करना है। तो metal M on burning gives a dazzling white flame and changes to white powder N. तो मेटल एम क्या है? मैग्नीशियम है, ठीक है। तो मैग्नीशियम जब रिएक्ट करेगा, बर्न करने का मतलब ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्ट कर रहा है और एक व्हाइट पाउडर बना देगा जो होगा मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। तो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन मिलकर मैग्नीशियम ऑक्साइड की फॉर्मेशन कर रहे हैं यहाँ पर, जो कि व्हाइट पाउडर है। तो एम पता चल गया आपको, M is magnesium and N is magnesium oxide. Clear हो गया, स्टेप वन कंप्लीटेड। ये मैग्नीशियम है और ये मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया। अब सेकंड पार्ट में क्या पूछ रहा है? बैलेंस केमिकल इक्वेशन इसकी पूछ रहा है। तो ये M G plus O two M G O, but this is not balanced, है ना, बैलेंस नहीं है। तो करना क्या है, L H S is equal to R H S बनाना है हमें। इधर मैग्नीशियम वन, इधर मैग्नीशियम वन बराबर है, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन का डिफरेंस है। तो अब हम इसको बना देंगे, दो मैग्नीशियम इधर हो गए तो दो मॉलिक्यूल मैग्नीशियम ऑक्साइड के बन जाएंगे। Now this is the balance chemical reaction. अब इसने पूछा था थर्ड पार्ट में कि मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन हो रहा है या मैग्नीशियम का रिडक्शन हो रहा है। तो देखिए ऑक्सीडेशन का मतलब होता है addition of oxygen, addition of oxygen is oxidation और removal of oxygen is known as reduction. तो यहां पर तो क्या हुआ था, Mg के साथ क्या मिला था, ऑक्सीजन, मैग्नीशियम में ऑक्सीजन का एडिशन हुआ, तो मैग्नीशियम अंडरगोज ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो oxidation is loss of electron, और ज्यादा साइंटिफिक डेफिनेशन आपको लिखनी है तो increase in the oxidation state of an atom, ion और मॉलिक्यूल। तो जब सॉलिड मैग्नीशियम प्रेजेंट था तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट थी जीरो, क्योंकि एलिमेंटल फॉर्म में कोई बॉन्ड नहीं बन रहा था। लेकिन जैसे ही इसको हमने ऑक्सीजन के साथ बर्न करवाया तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बना, तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देता है। मैग्नीशियम का ऑक्सीडेशन नंबर है बारह, है ना, ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो आउटरमोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, दोनों इलेक्ट्रॉन को ये लूज कर देगा तो प्लस टू हो गया। तो oxidation of magnesium occurs. Clear to everyone?
इससे क्रिस्टल क्लियर और सिंपल एक्सप्लेनेशन आपको नहीं देखने को मिलेगी बेटा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइप की रिएक्शन होती है जहां पे मैंने अभी आपको बताया इसके बारे में कि ऑक्सीडेशन आपको पता चल गया, रिडक्शन आपको पता चल गया, but what is redox reaction? Redox क्या होता है कि ऐसी रिएक्शन जहां पे ऑक्सीडेशन भी हो और रिडक्शन भी हो, दोनों प्रोसेस जब एक साथ होती हैं तो such reactions are known as redox reaction. ठीक है ना, कि chemical reaction in which oxidation as well as reduction takes place are known as redox reaction. तो ऑक्सीडेशन आपको पता है एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, रिडक्शन आपको पता है कि रिमूवल ऑफ O2 oxygen. लेकिन रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है, बताइए फटाफट, ये करके दिखाओ। वो आता है ना एक मीम ऐड क्या आता है कि ये करके दिखाओ, तो आपको ये करके दिखाना है। देखिए हाइड्रोजन था, उसमें ऑक्सीजन ऐड हुई, वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन होगी, लेकिन कॉपर ऑक्साइड से कॉपर बना, ऑक्सीजन यहाँ से हो गई गायब, तो ये हो गया रिडक्शन। तो जो रिडक्शन करता है वो होता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, उल्टा होगा इसमें, और जो, जो कर रहा है ऑक्सीडेशन वो होगा रिड्यूसिंग एजेंट। आप समझ आ गई बात? उल्टा है, ऑक्सीडेशन वाला रिड्यूसिंग एजेंट, रिडक्शन वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इसके अलावा दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इस चैप्टर में जिसको आप स्किप नहीं कर सकते किसी भी कोस्ट पर। एक है कोरोजन। सबने कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस किया होगा, अपने आसपास देखा होगा कि जो प्योर मेटल है एटमॉस्फेरिक एक्शन की वजह से, चाहे वो एयर का एक्शन हो, मॉइस्चर का हो या किसी केमिकल का एक्शन हो, उसकी वजह से उसका ग्रेजुअल डिस्ट्रक्शन हो जाता है। उस प्रोसेस को बच्चों कहते हैं कोरोजन। हम में से बहुत लोग, इवन आप में से भी बहुत लोग कोरोजन और रस्टिंग को सेम ही मानते होंगे। नहीं, बहुत डिफरेंस है। जो आयरन का कोरोजन है ना बच्चों, उसको कहते हैं rusting. Corrosion of iron is known as rusting. इसके अलावा दो और एग्जाम्पल आपको ध्यान रखने हैं कोरोजन के, जो ब्लैक कोटिंग बन जाती है सिल्वर पर और ग्रीन कोटिंग बन जाती है कॉपर पे, they are also examples of corrosion. ये ब्लैक कोटिंग वाला तो आपने सुना होगा या देखा होगा कि जो हमारे घरों में लेडीज़ होती हैं, फीमेल मेंबर्स होते हैं, उनके जो सिल्वर के ऑर्नामेंट्स हैं कुछ टाइम के बाद काले पड़ जाते हैं। तो कुछ आते हैं लोग कि हम भाई आपके आर्टिकल्स को, सिल्वर ऑर्नामेंट्स को साफ कर देंगे, और वो एक केमिकल कैरी करते हैं, उस केमिकल में उस ऑर्नामेंट को डालते हैं और वो क्लीन हो जाता है, साफ हो जाता है, एकदम चमकने लगता है आर्टिकल दोबारा से। तो आपको बताना है वो केमिकल क्या था, ठीक है, वो स्ट्रॉन्ग कोरोजिटिव कोरोजन कोरोसिव एजेंट है, ठीक है। चलिए उसका नाम बता देता हूँ, लेकिन आपको बतानी है इसकी कंपोजिशन, इसमें क्या क्या होता है, इंपॉर्टेंट है वन मार्क क्वेश्चन के लिए। एक्वारेजिया बताना है आपको, ठीक है। चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैं बता रहा था, आप बहुत गालियां देते हो चिप्स कंपनीज को, है ना, कि भाई हमें उल्लू बनाती है चिप्स कंपनियां, हवा भरी होती है, एयर भरी होती है चिप्स के पैकेट में, दस रुपए के पैकेट में पांच चिप्स होती है मुश्किल से, बट वो आपके बेनिफिट के लिए बेटा, क्योंकि जो हमारी फैटी ऑयली सब्सटेंसेस है ना, अगर उनको बहुत लंबे टाइम तक एयर के कॉन्टैक्ट में रखेंगे तो उनका हो जाता है ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन का इफेक्ट आप यहाँ पे देखो टोमेटो पे क्या हाल हो गया टोमेटो का ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस की वजह से। वो जो आर्टिकल्स हैं, जो फूड प्रोडक्ट्स हैं, फूड आइटम्स हैं, वो हो जाएंगे रेंसिड, और रेंसिड होने की वजह से उनकी स्मेल भी चेंज हो जाती है, उनका टेस्ट भी चेंज हो जाता है।
तो उस सबसे बचाने के लिए उसमें लिक्विड, सॉरी, उसमें नाइट्रोजन गैस फिल कर दी जाती है। तो रेंसिडिटी को कैसे हम बचा सकते हैं? या तो उसका रेफ्रिजरेशन कर दें, कोल्ड टेम्परेचर पर रखें तो वो ख़राब नहीं होगा, या फिर एयर टाइट कंटेनर्स में उसको रखें तो ऑक्सीडेशन नहीं होगा, या एंटीऑक्सीडेंट उसमें मिला दिए जाएँ। तो इसलिए नाइट्रोजन गैस फिल कर दी जाती है हमारे पैकेट्स में, जिससे कि वो रेंसिडिटी से बचे रहें। तो अगली बार जब भी चिप्स खाना है, गाली नहीं देना चिप्स वाले को, ठीक है। चलिए, तो ये पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके चैप्टर केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन के। अब हम चलते हैं सेकंड पार्ट पे, और सेकंड चैप्टर है हमारा acid bases and salt, कि A plus B is equal to S, है ना, यही तो होता है। It is classical example of a neutralisation reaction. पढ़ेंगे हम ही, मैंने पूछा था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का एग्जांपल इससे आसान नहीं हो सकता कि एसिड और बेस मिलकर सोल्ट की फॉर्मेशन कर देते हैं, और ये सोल्ट एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है एक तरह से, ठीक है। बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर का जो है that is chlor alkali process. तो आपको इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स बताने हैं क्लोर एल्कली प्रोसेस के और उनके यूजेस भी लिखने हैं। तो देखिए इस तरह का एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप होता है कि एक मेम्ब्रेन के हेल्प से दो इलेक्ट्रोड्स को सेपरेट कर दिया जाता है, positive charge anode and negative charge cathode, ठीक है। और एक तरफ से एक्वस NaCl ऐड किया जाता है और हमें मिलता है NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब इसको क्लोर एल्कली क्यों कहा जाता है? देखो क्लोर का मतलब तो इस रिएक्शन में क्लोरीन गैस रिलीज होती है, तो क्लोर से हो गया क्लोरीन, और क्लोर एल्कली, एल्कली का मतलब ऐसे बेसेस जो कि वाटर सोल्यूबल हैं उनको कहा जाता है एल्कली। तो यहाँ पर वाटर सोल्यूबल सोडियम हाइड्रोक्साइड की फॉर्मेशन होती है, इसलिए इसको क्लोर एल्कली प्रोसेस कह देते हैं। ठीक है बच्चों मेरे, आंसर कैसे लिखोगे? ये देखो ये ऐसे कि क्लोर एल्कली में इलेक्ट्रिसिटी जब पास की जाती है एक्वस सॉल्यूशन सोडियम क्लोराइड में से, जिसको हम ब्राइन भी कहते हैं, तो क्या होता है, इसका हो जाता है डिकम्पोजिशन और सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, बेस की फॉर्मेशन हो जाती है। एल्कली है क्योंकि बेस वाटर सोल्यूबल है। इसको नाम क्यों दिया गया? क्योंकि जो प्रोडक्ट बना वो है क्लोरीन और sodium hydroxide. Chlorine, chlor stand for chlorine and alkali is sodium hydroxide. Balance chemical equation ये रही आपके लिए, दो NaCl के मॉलिक्यूल्स दो वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन करके दो मॉलिक्यूल सोडियम हाइड्रोक्साइड के बना देंगे और साथ में क्लोरीन गैस और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो गई, तो बन गई आपकी क्लोर एल्कली। ठीक है ना। अब ये एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है कि क्या क्या बना, क्या क्या यूजेस। तो कैथोड, कैथोड कैसा था? Negatively charge, negatively charge electrode पे क्या आया? हाइड्रोजन। एनोड क्या था? पॉजिटिवली चार्ज, वहां पे आया नेगेटिव चार्ज क्लोरीन। और जब H two plus C L two मिल जाते हैं तो बन जाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड बेटा काम आता है कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में, मेडिसिन में, क्लीनिंग में। इंडिविजुअली हाइड्रोजन की बात करें तो एक्सीलेंट फ्यूल है, अमोनिया के साथ मिलकर फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में वाइडली यूज किया जाता है। वहीं पे क्लोरीन वाटर के क्लीनिंग के काम आता है, वाटर ट्रीटमेंट के काम आता है, स्विमिंग पूल्स में इसको ऐड किया जाता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड की फॉर्मेशन करता है, पेस्टिसाइड्स बनाता है। और सीएफसी, ये फायदे की चीज़ नहीं है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, याद आया कुछ? सीएफसी।
यस, जो हमारी ओजोन लेयर है उसकी डिप्लीशन के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। और तीसरा जो प्रोडक्ट बना था हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, ये क्या करता है? ये आर्टिफिशियल फाइबर बनाने के काम आता है, ये पेपर मेकिंग में काम आता है, सोप डिटर्जेंट बनाता है। और जब ये दोनों मिल जाएंगे तो ब्लीच बन जाता है, फैब्रिक की ब्लीचिंग, हाउस होल्ड ब्लीचिंग में काम आता है। तो एक एक यूजेस पूछा था, आपको ज़्यादा पता चल गए, जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज लिख दीजिएगा, आपका काम हो जाएगा पूरा, आपको मिलेंगे पूरे नंबर और खुशी होगी हमें कि हमारे बच्चों ने बहुत अच्छा किया, है ना। तो अब शायद आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा होगा ना बेटा कि हाँ हम अच्छा स्कोर कर पाएंगे, 95 प्लस का जो टारगेट है वो हम इजीली अचीव कर लेंगे साइंस में। 4 चैप्टर हो जाएंगे आज हमारे, डे 3 है हमारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, आइडेंटिफाई करना है एसिड और बेस को जिसके कॉम्बिनेशन से कॉमन सॉल्ट बनता है, और इसका केमिकल फॉर्मूला लिखना है, केमिकल नेम लिखना है, रॉक सॉल्ट क्या होता है, mention its colour and reason due to which it has this colour. इससे इजी क्वेश्चन बच्चों हो नहीं सकता है, है ना। जो कॉमन सॉल्ट है उसको हम क्या कहते हैं, टेबल सॉल्ट भी कहते हैं। Common salt is also known as table salt, ठीक है, याद रहेगा। NaCl, तो Na plus Cl is equal to sodium chloride, ये केमिकल नेम हो गया उसका, सोडियम क्लोराइड उसका केमिकल नेम हो गया, उसको कॉमन सॉल्ट कह देते हैं, टेबल सॉल्ट कह देते हैं। और रॉक सॉल्ट क्या होता है, रॉक सॉल्ट क्या होता है, चलिए इसके पीछे की साइंस बताते हैं आपको कि जो कॉमन सॉल्ट होता है जो हम घरों में यूज़ करते हैं वो होता है बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड और एसिड HCl के मिलने से, है ना। ये भी NCERT की एक्टिविटी है कि जब डाइल्यूट NaOH solution में फिनोप्थलीन की कुछ ड्रॉप्स डालते हैं ना बेटा, तो उसका कलर चेंज हो जाता है, वो पिंक कलर का हो जाता है। लेकिन अब इसमें डाइल्यूट HCl अगर हम ऐड कर देंगे तो फिर से कलरलेस हो गया, पिंक कलर डिसअपियर हो जाता है। फिर से ये NaOH की ड्रॉप्स डाल देंगे तो पिंक कलर जो फिनोप्थलीन का है वो फिर से रीअपियर हो जाएगा। मैजिक है, मैजिक, ठीक है ना। तो ये ओवरऑल रिएक्शन है कि NaOH और HCl मिलकर एसिड और बेस, मैंने स्टार्टिंग में ही चैप्टर के बताया था, सॉल्ट की फॉर्मेशन कर देते हैं, है ना। तो ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। अब जो हमारा रॉक सॉल्ट है वो जो सी बेड्स थे ड्राई अप हो गए उन वहां से बना, है ना, और वो सॉलिड सॉल्ट्स के डिपॉजिट्स हैं। इसका कलर ब्राउन कलर हो जाता है क्योंकि उसमें बहुत सारी इंप्योरिटीज प्रेजेंट होती है और इंप्योरिटीज की वजह से ही ये कलर इस तरह से आपको दिखाई देता है, अपीयर होता है। याद रहेगा आपको। तो सिंपल सा है, एसिड और बेस को आपको मिलाना है, sorry HCl plus NaOH, तो वो बन जाएगा NaCl। Chemical name क्या है इसका, सोडियम क्लोराइड। कॉमन नेम क्या है इसका, कॉमन सॉल्ट या टेबल सॉल्ट भी इसको कहते हैं। और एक होता है आयोडाइज्ड सॉल्ट, बड़ा आजकल क्रेज है आयोडाइज्ड सॉल्ट का, क्यों बेनिफिशियल है बता के बताइए, लिख के बताइए कमेंट सेक्शन में, why use of iodised salt is advised by the doctors. चलिए तब तक हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Write the chemical equation when zinc granules reacts with sulphuric acid and hydrochloric acid. बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है, इसको पहले समझते हैं। हमने डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लिया एक टेस्ट ट्यूब में और उसमें जिंक ग्रेन्यूल्स ऐड कर दिए, ठीक है। वहाँ पे हाइड्रोजन गैस के बबल्स बनना शुरू हो जाते हैं, उनको डिलीवरी ट्यूब की हेल्प से हम एक सोप सॉल्यूशन में लेके आते हैं, तो वहाँ पे बबल्स बनते हैं, सोप बबल्स, जिसमें हाइड्रोजन गैस भरी होती है, हाइड्रोजन लाइट होती है तो ऊपर की तरफ उठती है, और उन बबल्स के पास अगर हम बर्निंग कैंडल लेके जाते हैं तो वो बर्स्ट होते हैं विद अ पॉप साउंड। तो पॉप साउंड प्रोड्यूस होना ही एक कंफर्मेटरी टेस्ट है कि हाइड्रोजन गैस वहाँ पे प्रेजेंट है। पॉप साउंड हाइड्रोजन गैस की प्रेजेंस का क्लियर कट इंडिकेटर है बेटा, ठीक है ना। अब रिएक्शंस की बात कर लेते हैं कि रिएक्शन है जिंक की H two S O four के साथ hydrochloric, no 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 sulphuric acid, hydrochloric acid, ठीक है। तो ये भी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, जिंक सल्फेट बन गया Z N S O four, क्योंकि ज़्यादा रिएक्टिव है zinc as compare to hydrogen. और यहाँ पर भी ये हमने उल्टा ही कर दिया सारा, यहाँ पे आएगा एच सी एल, तो Z N C L two बन जाएगा, ओके पूरी reaction double Z N C L two बन जाएगा और हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, जिंक क्लोराइड बनेगा, जिंक क्लोराइड की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो ये करेक्शन कर लेना, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एग्जैक्ट रिएक्शन यही है बेटा। अब एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आपको वो सारे प्रोडक्ट्स बताने हैं, वो सारे केमिकल्स बताने हैं जो आपके सिलेबस में भी दिए हुए हैं, जो कॉमन सॉल्ट से बनते हैं या उसके हम कह सकते हैं डेरिवेटिव्स हैं। अगला क्वेश्चन उसी के ऊपर बेस्ड है कि which, I think this is question number 4, which different chemicals are obtained from common salt, और उनके यूजेस भी बताने हैं आपको। तो सबसे पहला जो प्रोडक्ट आपका बनता है ना बेटा, that is bleaching powder, calcium oxychloride, chemically इसको कहते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। तो क्लोरीन गैस को ब्राइन में से पास करते हैं, क्लोरीन गैस स्लेक लाइम पे काम करेगी, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड पे, और कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड के फॉर्मेशन कर देती है। ये इस तरह का व्हाइट पाउडर बन जाता है जिसको ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। बहुत सारे यूजेस हैं इसके, बहुत सारे यूजेस हैं बेटा। देखिए इसका यूज़ क्या है, पल्प ब्लीचिंग, कि जो वुड पल्प होता है ना उसमें लिग्निन की डिपोजिशन होती है, उसकी वजह से वो डार्क कलर का हो जाता है। तो उस डार्क कलर से उसको लाइट कलर में ले जाने के लिए ब्लीचिंग करनी पड़ती है। बिफोर एंड आफ्टर यहाँ पर देख पा रहे होंगे, है ना। तो वुड पल्प की ब्लीचिंग जो होती है पेपर इंडस्ट्री में, इसके अलावा वाटर के ड्रिंकिंग में इसको यूज़ किया जाता है, देखते बिफोर एंड आफ्टर यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप। बड़ा कंसेप्ट है ना आजकल बिफोर आफ्टर का। कॉटन और लिनन जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज़ किए जाते हैं, हमारे जो लॉन्ड्री इंडस्ट्री है उसमें वॉश क्लोथ्स की ब्लीचिंग की जाती है, और केमिकल इंडस्ट्री में as a strong oxidising agent इसको यूज़ किया। बहुत सारे यूजेज मैंने बताया था आपको ब्लीचिंग पाउडर के। अगला जो प्रोडक्ट आता है दैट इज बेकिंग सोडा, कि जो सोडियम क्लोराइड है, कॉमन सॉल्ट है, उसको जब अमोनिया के साथ ट्रीट किया जाता है तो अमोनियम क्लोराइड की फॉर्मेशन हो जाती है और साथ में बनता है sodium hydrogen carbonate NaHCO3, जिसको हम कहते हैं बेकिंग सोडा। नाम से ही पता चल रहा है बेकिंग, बेकिंग मतलब बेकिंग इंडस्ट्री, कुकिंग इंडस्ट्री में इसको यूज किया जाएगा, है ना। तो नॉन कोरेसिव बेसिक सॉल्ट है, जब इसको हीट किया जाएगा कुकिंग के लिए तो सोडियम कार्बोनेट की फॉर्मेशन होती है और CO2 गैस रिलीज हो जाती है। ये CO2 गैस का रिलीज बहुत बहुत बेनिफिशियल है हमारी बेकिंग इंडस्ट्री के लिए। कैसे है? ऐसे है, ऐसे है। ये जो CO2 रिलीज होती है ना, तो इसकी वजह से होल्स बन जाते हैं, तो हमारा जो केक होता है या ब्रेड होती है वो स्पॉन्जी हो जाती है, सॉफ्ट हो जाती है। और जब इस बेकिंग सोडा में कोई भी एडिबल एसिड जैसे टार्टरिक एसिड ऐड कर देंगे तो ये बन जाएगा बेकिंग पाउडर, ठीक है ना। एंटासिड, <clears throat> आपने ऐड देखा होगा, इनो, इनो क्या करता है, एसिडिटी होती है और पाँच छः सेकंड में वो साइड में दिखाया जाता है, पाँच छः सेकंड में वो उसको रिलीफ दे देता है। मैं कोई इनो का यहाँ पे ऐड नहीं कर रहा हूँ, actually it is a base, जो एंटासिड जिसको कहते हैं, एल्कलाइन होता है, तो ये न्यूट्रलाइज कर देता है एसिडिटी इफेक्ट ऑफ स्टमक। इसके अलावा इसको सो, सोडा एड फायर एक्सटिंग्विशर्स में यूज़ किया जाता है, फास्टर कुकिंग के लिए यूज़ किया जाता है, पकौड़ा जो आपके यहाँ होते हैं उसको टेस्टी क्रिस्पी बनाने के लिए उसको यूज़ करते हैं। तो बहुत सारे यूजेज हैं बेटा इसके। अगला जो प्रोडक्ट है that is washing soda, sodium carbonate decahydrate, ten water molecules होते हैं। आगे आपको बताऊंगा वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का एक कंसेप्ट डिस्कस करेंगे, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। तो एक बेसिक सोल्ट है ये जो कि सोडियम क्लोराइड से हम ऑब्टेन करते हैं। सोडियम क्लोराइड से बना सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और वहां से सोडियम कार्बोनेट की फॉर्मेशन हो जाती है। तो रिक्रिस्टलाइजेशन या रीअरेंजमेंट है सोडियम कार्बोनेट का, जिससे वॉशिंग सोडा की फॉर्मेशन होती है। सोडियम कार्बोनेट में दस वाटर मॉलिक्यूल अगर ऐड कर देंगे, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट की फॉर्मेशन हो जाएगी। और इसको यूज किया जाता है बोरेक्स बनाने के लिए, इसको यूज किया जाता है डोमेस्टिक पर्पज में क्लीनिंग एजेंट की तरह, and to remove permanent hardness of water. Paper industry, soap industry, glass industry में इसको यूज किया जाता है बेटा, ठीक है ना। तो ये अलग अलग प्रोडक्ट्स थे जो हमारे कॉमन सोल्ट से, NaCl से हम ऑब्टेन करते हैं, आपके सिलेबस में दिए हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपको रीजन बताना है why only one half of water molecule is shown in the formula of plaster of Paris, POP कहते हैं इसको, POP। अब वो जो कंसेप्ट मैं बता रहा था water of crystallization, it is the fixed number of water molecule present in one formula unit of salt, जो कि हाइड्रेशन जिसका होगा, जितने एक फॉर्मूला यूनिट में वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं वो फिक्स होता है किसी भी सॉल्ट में, और उनको कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। अभी हमने देखा था ना डेकाहाइड्रेट, दस वाटर मॉलिक्यूल्स थे वहां पर। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट में पांच वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट इसमें दस वाटर मॉलिक्यूल है, जिप्सम में दो वाटर सॉरी, दो वाटर मॉलिक्यूल हैं। तो हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट है, चाहे वो सोडियम कार्बोनेट है, चाहे वो जिप्सम है, यहाँ पर फिक्स वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वन फॉर्मूला यूनिट में, जिसको कहा जाता है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। अब हम आते हैं हमारे प्लास्टर ऑफ पेरिस पर। आप में से कितने लोगों के पास को पर्सनल एक्सपीरियंस है पीओपी का, क्योंकि जब भी फ्रैक्चर्स होते हैं तो जो प्लास्टर चढ़ाया जाता है ना वो पीओपी ही होता है। बट ये बहुत प्रिसाइज रिएक्शन होती है। अगर हम जिप्सम को 373 केल्विन पर, इससे अगर ज़्यादा हो गया तो बर्न हो जाएगा। 373 केल्विन पे जब हीट करेंगे तो अपने वाटर मॉलिक्यूल को ये करेगा लूज और एक व्हाइट पाउडर बन जाएगा इस तरह का। इसको कहते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस या कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। क्या? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट इसका नाम होता है बेटा।
ठीक है, अब इसमें हाफ वाटर मॉलिक्यूल ही क्यों शो किया जाता है? बिकॉज दो फॉर्मूला यूनिट जो है कैल्शियम सल्फेट की, वो एक वाटर मॉलिक्यूल को शेयर करती हैं, ठीक है, इसलिए ये हाफ वाटर मॉलिक्यूल से इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब इसके यूजेस कहाँ आते हैं? पीओपी के यूजेस, ये पर्सनल एक्सपीरियंस में पूछ रहा था, कितने लोगों ने इसको पर्सनली एक्सपीरियंस किया बताइए कमेंट सेक्शन में। तो सपोर्ट फ्रैक्चर्ड बोन्स, वहाँ पे इसको वाइडली यूज़ किया जाता है। टॉय इंडस्ट्री में इसको यूज़ किया जाता है, और जो, अ, सरफेसेज होते हैं उनको स्मूथ करने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। अब ये नाम कहाँ से है? प्लास्टर ऑफ पेरिस। हम तो भाई इंडियन है, हिंदुस्तानी है, प्लास्टर का, पेरिस का प्लास्टर क्यों यूज़ करेंगे? एक्चुअली जो जिप्सम है उसके बहुत बड़े डिपॉजिट, बहुत बड़ा भंडार जिसको कहते हो ना, पेरिस में एक जगह है मोंट मार्ट्री, वहाँ पे मिले थे, तो इसलिए इसका नाम पड़ गया plaster of Paris, plaster of Paris. तो ये आपके बेटा 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे from the chapters chemical reaction and equation and acid bases and salt. मेरी तरफ से चैप्टर हो गया है फिनिश। अगर आप डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं, मैंने शुरू में बताया था BioNEETi पर पीवाईक्यूज भी हैं, वन शॉट भी है, उसके अलावा, अ, what you say activity based questions भी हैं चैप्टर्स के। तो कोई भी टॉपिक आप देखना चाहते हैं तो वहां से आप देख सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो ये काम कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और आ-, ऑलरेडी आप हमारे साथ जुड़ चुके हैं अंतिम युद्ध की सीरीज में, जहां पर आपको आपने प्लेज ले लिए कि 7 दिन में सिलेबस खत्म करके 95 प्लस मार्क्स तो हमें सर लेने ही लेने हैं। तो आप हमेशा की तरह कमेंट करते रहिए। और अगर आपको लगता है आपका कोई फ्रेंड भी इस अंतिम युद्ध का पार्ट हो सकता है, वो 7 दिन की प्लेज ले सकता है, तो उसके साथ शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, keep studying, good luck. मिलते हैं डे 4 के साथ।